Hello mommies and daddies, welcome back to my channel only mom knows. दोस्तों, कुछ टाइम पहले हमने आपके साथ रागी पे एक वीडियो शेयर करी थी कि रागी को बच्चों की डाइट में कैसे इंक्लूड कर सकते हो, क्या होता है रागी, वो क्यों इतना फ़ायदेमंद होता है, कैसे उसको बच्चों की डाइट में इंक्लूड करके आप बच्चे के लिए वेट गेन के लिए कैसे रागी को यूज़ कर सकते हो, कैसे बच्चों का वज़न बढ़ाता है रागी। तो ये सारी चीज़ें हमने उस वीडियो में आपके साथ शेयर करी थी, जिसको आपने काफ़ी पसंद भी करा था। बट कुछ क्वेरीज हमारे पास आ रही हैं कि मैम हम रागी को रेसिपी में बनाएं कैसे, उसके बारे में हमें आप कुछ डिटेल वीडियो दीजिए। तो इस वीडियो में हम आपके साथ तीन रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाले हैं। 6 मंथ्स का अगर बच्चा है तो उसको आप रागी कैसे उसकी डाइट में इंक्लूड कर सकते हो, 8 महीने का बच्चा है तो कैसे दे सकते हो, और अगर 1 साल से बड़ा बच्चा है तो आप रागी को कैसे इंक्लूड कर सकते हो जिससे बच्चे का वजन बढ़े। तो ये सारी चीज़ें इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। अगर और भी बड़ा बच्चा है तो बच्चों को रागी से वजन बहुत आराम से बढ़वा सकते हो। रागी को बच्चों की डाइट में इंक्लूड करने से ना ही सिर्फ वजन बढ़ता है, बच्चों की ओवरऑल हेल्थ में भी काफ़ी आपको चेंज देखने को मिल जाएगा। अगर आपने वो वीडियो हमारी पहले नहीं देखी जिसमें हमने आपको रागी के बारे में ए टू जेड डिटेल बताई है, तो हम उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। इस वीडियो को देखने के बाद आप वो वीडियो ज़रूर देखिएगा ताकि आपको पता हो कि रागी क्यों बच्चों के लिए इतने फ़ायदेमंद है। तो चलिए पहले रेसिपी देख लेते हैं। पहली रेसिपी के लिए आपको 2 स्पून रागी लेना है। इसमें हमने रागी साबुत लिया है, इसमें पाउडर नहीं लिया है। रागी लेना है, इसको अच्छे से पानी दो बार पानी बदल बदल के इसको अच्छे से आप वॉश कर लीजिए। वॉश करने के बाद आपको इसको ढक करके 3 घंटे के लिए सोक होने के लिए छोड़ देना है। सोक होने के बाद आप इसको जब ये फूल जाएगा, थोड़ा सोक हो जाएगा, तो सोक होने के बाद आप इसको मिक्सी ग्राइंडर में थोड़ा पानी डाल करके इसको अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए। ग्राइंड करने के बाद स्ट्रेन करना है, थोड़ा सा और पानी डाल के इसको अच्छे से स्ट्रेन कर लीजिए। जब इसका पूरा इस तरीके से मिल्क रेडी हो जाएगा तो ये जो एक तरीके से रेडी हुआ है उसको आपको एक वेसल लेकर के उसको कुक करना है। को इसको एक तरीके से बोलते हैं रागी मिल्क। रागी मिल्क को आपको सिम पर 6 से 7 मिनट के लिए एकदम सिम पर आपको कंटिन्यूस चलाते चलाते इसको, इसको, उसको कुक करना है। जब आप 6 से 7 मिनट बाद देखोगे तो कुछ इस कंसिस्टेंसी का ये हो जाता है। इसको बोलते हैं ragi malt. इसको आपको थोड़ा सा नॉर्मल हो जाए तो आप बच्चों को सर्व कर सकते हो। इसमें चाहो तो आप फार्मूला मिल्क या ब्रेस्ट फीड भी ऐड कर सकते हो। ये 6 महीने से बड़े बच्चों के लिए बिल्कुल परफेक्ट है, ये बच्चों को आप दे सकते हो। अब बढ़ते हैं सेकंड रेसिपी के लिए। सेकंड रेसिपी के लिए आपको 2 खजूर लेने हैं। खजूर को आपको अच्छे से धो करके डी सीड करना है, उसकी सारी सीड्स निकाल देनी है। उसके बाद उसको थोड़ा सा पानी डाल करके डूबने भर का 10 मिनट के लिए सोक होने के लिए छोड़ दीजिए। अब हम लेंगे रागी का आटा, रागी फ्लावर। इसमें 2 स्पून रागी का फ्लावर आटा लेकर के इसको कटोरी में और थोड़ा सा पानी डाल डाल के थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेगा, इकट्ठा मत डालेगा नहीं तो फिर इसमें लम्स बन जाएंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल डाल के अब इसको इस तरीके से बना लीजिए, मिक्स कर लीजिए। अब जो आपने खजूर सोक करा है उसमें थोड़ा सा पानी डाल करके आप उसमें मिक्स कर दीजिए। इसके साथ साथ जो आपने खजूर लिया था, था उसको भी इसमें डाल के मिक्स करके आप इसको वेसल में डाल करके सेम आपको 6 से 7 मिनट के लिए इसको सिम पे कुक करना है। कुक करते करते आप देखो कुछ इस कंसिस्टेंसी का बन जाता है और ये 8 महीने से बड़े बच्चों के लिए बिल्कुल परफेक्ट है।
थर्ड रेसिपी के लिए आपको सेम दो स्पून रागी लेना है, इसको थोड़ा सा पानी डाल करके इसको अच्छे से मिक्स करना है। इस तरीके से कंसिस्टेंसी होने के बाद आप वेसल में डाल दीजिए। ये वेसल में डालने के बाद इसमें एक कप पानी और डाल करके इसको सिम पे आप पकने के लिए रख दीजिए। जब आप देखोगे थोड़ी देर पकाते पकाते हल्का सा ही थोड़ा थिक होने लगेगा, आप उसमें मिल्क डाल दोगे।
एक कप काउ मिल्क हमने लिया है, इसको आठ मिनट तक आपको सिम पे कुक करना है। जब बहुत थोड़ा सा कुक करने के बाद थोड़ी सी कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक होने लगेगी, तब इसमें थोड़ा सा गुड़ और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट पाउडर डाल करके इसको अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद कुछ इस कंसिस्टेंसी से ये आ जाएगा। अब ये बिल्कुल परफेक्ट है बच्चों को सर्व करने के लिए। ये आप इसको थोड़ा कूल डाउन हो जाए तो आप एक से तीन साल के बच्चे को दे दे सकते हो। ये बच्चों के लिए काफ़ी हेल्दी रेसिपीज़ हैं। इसके साथ साथ अगर बच्चा आपका एक साल से बड़ा है तो आप इसको इडली के फॉर्म में दे सकते हो, रोटी बना सकते हो, रागी की इडली बना सकते हो, वो हमने पिछले वीडियो में बताया हुआ है तो वो वीडियो देख सकते हो। रागी बच्चों को डाइट में इंक्लूड ज़रूर करिए दोस्तों, और इसको इसको nachni बोलते हैं। इस, इसके साथ साथ बहुत बहुत सारे नेम्स हैं इसके, तो हमने उसको आपको ये दे दिया। इस, इसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हो कि आपके सिटी में इसको क्या बोलते हैं। एंड डेफिनेटली दोस्तों बच्चों को ये डाइट में दीजिए। इसका उसका टेस्ट बोलो तो बिल्कुल नॉर्मल है। आप इसको जैसे जिस, जिस फॉर्म में भी बनाओगे उसका टेस्ट वैसा डेवलप हो जाता है एंड बच्चे को ये पसंद भी आता है और ये वेट गेन के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल है। इसमें चाहो तो आप एप्पल की प्यूरी, बनाना की प्यूरी, फ्रूट्स की प्यूरी आप डाल सकते हो, वेजिटेबल्स भी डाल सकते हो, इसको आप चीला बना सकते हो। तो ये सब वेरिएशन करके बच्चों की डाइट में इसको ज़रूर इंक्लूड करिए। दोस्तों चैनल पे पहली बार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा। अगर मन में अभी भी कोई भी क्वेरी रह गई ना दोस्तों, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा, उसका रिप्लाई हम जल्द से जल्द करेंगे। Thank you so much watching this video.